नमस्कार, आप देख रहे हैं APN और पक्ष-विपक्ष है। इस शो में आपका स्वागत करती हूं मैं, मेरा नाम है राजश्री। पक्ष-विपक्ष एक ऐसा कार्यक्रम है जहां पर हम बात करेंगे अपने इतिहास की, हम बात करेंगे अपने वर्तमान की और साथ ही चर्चा होगी भविष्य की। यहाँ पर वो मसले आएंगे जो हमारे लिए बेहद मायने रखते हैं, जो हमारे देश के लिए, हमारे घर के लिए, हमारे ज़मीन के लिए बहुत मायने रखते हैं। यहाँ पर वो सच्चाइयाँ आपके सामने होंगी जिसे देखकर आप भी सोचने को मजबूर होंगे और ज़रूर चाहेंगे इस पूरे विषय पर कुछ करने को। ये महज एक ऐसा कार्यक्रम नहीं है जहां पर बस मसलों को डिस्कस किया जाता है, मसलों पर बहस किया जाता है, विवाद किया जाता है, उनका कोई समाधान नहीं ढूंढा जाता, बल्कि ये वो कार्यक्रम है जहां पर आप अपने मसलों को हमारे लिए लेकर आएंगे और उन मसलों पर आप ही अपने विचार बताएंगे और साथ ही उसका समाधान ढूंढेंगे, क्योंकि समस्याएं हमारी हैं, समाधान भी हमारे ही होने चाहिए। 5 सितंबर को हमने शिक्षक दिवस मनाया और शिक्षक दिवस के इस अवसर पर बहुत बड़े-बड़े दावे हुए, बहुत बड़ी-बड़ी सियासतें हमने देखी, बहुत बड़ी-बड़ी चालें हमने देखी, लेकिन क्या इन सब के बीच हमने मुख्य उस मुद्दे को पकड़ने की कोशिश की जहां पर ये शिक्षा के मंदिर में क्या कमियां हैं? क्या हमने ये समझने की कोशिश की कि क्यों हमारे बच्चों के भविष्य पर प्रश्न चिन्ह सा लगा दिखाई देता है? ये समझना जरूरी है और यही आज पक्ष-विपक्ष में मुद्दा है और इसी बात पर आज हम बहस करेंगे। और इसके लिए हमारे पास हमारे तमाम पैनलिस्ट मौजूद हैं, जिसमें अभिभावक भी हैं, जिसमें शिक्षक भी हैं, जिसमें प्रिंसिपल भी हैं, जिसमें एजुकेशनिस्ट भी हैं जो शिक्षाविद हैं, और इसके अलावा हमने विशेष रूप पर बाल मनोवैज्ञानिकों को भी बुलाया है और बच्चे तो हैं ही। लेकिन इसके पहले कि मैं उन सबों से आपका परिचय कराऊं और इस पूरी बहस को हम आगे बढ़ाएं, जरूरी है शिक्षा के स्थिति के सच को समझना, इसलिए ये खास रिपोर्ट देखिए।
ये हाल है लखनऊ के पास के एक सरकारी प्राथमिक विद्यालय का। पीने के लिए पानी का ठीक इंतजाम नहीं। लखनऊ का ये अकेला स्कूल नहीं है। लखनऊ के एक और सरकारी स्कूल में बच्चों के खेलने की जगह गंदा पानी भरा है। आबादी के लिहाज से देश के सबसे बड़े राज्य में तमाम सरकारों ने बच्चों के सुनहरे भविष्य के लिए कई योजनाएं चलाई, लेकिन राज्य सरकार के ज्यादातर सरकारी स्कूलों की हालत ऐसी है कि बच्चों का भविष्य अंधकार में नजर आने लगा है।
जिसने सूरज चाँद बनाया, जिसने तारों को चमकाया, जिसने फूलों को महकाया, जिसने चिड़ियों को चहकाया, जिसने सारा जगत बनाया, हम उस ईश्वर के गुण गाएँ, उसी सामने प्रेम से सिर झुकाएँ।
सूबे के अधिकांश स्कूलों में पढ़ाई के लिए स्कूलों का जो माहौल होना चाहिए, जो मूलभूत सुविधाएँ बच्चों को मिलनी चाहिए, वो नहीं है। कहीं एक टीचर दो बच्चों को पढ़ा रहा है तो कहीं बच्चे तो हैं लेकिन पढ़ाने के लिए टीचर ही नहीं। स्कूलों की ज्यादातर इमारतें ऐसी हैं कि उन्हें देखकर कोई ये सोच नहीं सकता कि यहाँ बच्चे पढ़ते भी हैं। और स्कूलों में साफ सफाई की बात ना ही करें तो बेहतर है।
नहीं, एक तो यहाँ पे अंदर पानी की व्यवस्था नहीं है, दूसरे बाहर नल है वो भी पहले ख़राब था, अभी प्रेजेंट में सही हुआ है, तो इस वजह से सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि पानी नहीं है यहाँ पे।
बच्चों के भविष्य के साथ हो रहे खिलवाड़ की कहानी का अंत यही नहीं होता। सरकार की योजनाएँ तो बन रही हैं लेकिन अमल में नहीं आ रही हैं। हालाँकि राज्य के बेसिक शिक्षा मंत्री दावा करने से नहीं चूकते हैं।
टीचर हमारा टीचर सबसे योग्य है, एम ए है, बी एड है, बी एड है, टी टी है, बी टी सी है। वो प्रधानमंत्री का नाम नहीं जानेगा। वो कोई आया खेत में से आया है क्या वो काम करने के लिए? एम ए है, बी एड है, बी एड है, टी टी है, बी टी सी है। इतना योग्य शिक्षक किसी विद्यालय में नहीं।
सरकार को ये समझने की जरूरत है कि बच्चों को सिर्फ लैपटॉप और साइकिल बांटने से कुछ नहीं होगा। शिक्षा के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने की ज्यादा जरूरत है, तभी जाकर बच्चों के सुनहरे भविष्य का सपना साकार हो सकता है। Bureau report, APN.
इन तमाम सच्चाइयों के बीच क्या कुछ सुधार हो सकता है और इसके अलावा इन सब के बीच बच्चों की क्या इच्छाएँ हैं?
कैसा स्कूल चाहती हैं आप?
मुझे एक ऐसा स्कूल चाहिए जहाँ पे अच्छे शिक्षक हों, जिनको एजुकेशन अच्छे तरीके से आती हो और बच्चों को पढ़ाना भी आता हो, और मुझे एक क्लीन स्कूल भी चाहिए।
मुझे टीचर्स थोड़ी स्ट्रिक्ट चाहिए, पर वो थोड़ी फर्म भी होनी चाहिए, मतलब बात बात पे नहीं डांटें, थोड़ा प्यार भी करें, पर इतना भी प्यार ना करें कि बच्चे उनकी रिस्पेक्ट ही ना करें।
आई वांट अ स्कूल जहाँ पे ऐसे टीचर्स हों जो डांटे बट उतने स्ट्रिक्ट ना हो।
मुझे क्लीन स्कूल चाहिए, अच्छे, जो ज़्यादा स्ट्रिक्ट ना हो और हमसे ज़्यादा प्यार ना करे, जो ज़्यादा ज़्यादा जैसे ज़्यादा हमारे पेरेंट्स हमें लव देते हैं और जैसे हमारे वो हमें इतनी सारी चीज़ें देते हैं जिससे बच्चे बिगड़ सकते हैं।
वो अच्छे से पढ़ाए भी और हमारी बात समझे कि हम क्या बोलना चाहते हैं।
टीचर्स टीचर्स को सब चीज़ अच्छे से आता हो।
टीचर्स को सब चीज़ अच्छे से आता हो। और आप?
मुझे भी अच्छा ही स्कूल चाहिए, पर मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ही क्लीन स्कूल चाहिए।
थोड़ा ज़्यादा क्लीन स्कूल चाहिए। आपको बताइए।
मुझे ऐसा स्कूल चाहिए जिस जिसमें दिन में at least eight times PE period हो।
और आपको कैसे टीचर्स चाहिए?
मुझे ऐसे टीचर्स चाहिए कि वो हमारी PE five days a week में फाइव डेज़ अ वीक रखे और हम हमें फुल मार्क्स दे।
फुल मार्क्स वाले टीचर्स आपको चाहिए और आपको?
फुल मार्क्स दे।
मुझे ऐसे टीचर्स चाहिए जो हमें कभी मारे ना पर डांट सकते हैं।
बहुत ऐसी बातें आपने सुनी, बच्चों को कैसे स्कूल चाहिए, कहीं खेल की डिमांड है, कहीं ऐसे टीचर चाहिए जो डांटे नहीं, बस प्यार से सब बातों को समझाए। और तो और बच्चों को ऐसे भी स्कूल चाहिए जहाँ पे टीचर्स ऐसे हों जो माँ बाप की तरह प्यार करते हैं। लेकिन क्या ये सब कुछ इन बच्चों को मिल रहा है, ये समझना ज़रूरी है। न केवल इन छोटे बच्चों से मैंने इसलिए शुरुआत की है इन छोटे छोटे बच्चों से, क्योंकि ये वो उम्र है जहाँ पर शिक्षक का पूरा प्रभाव होता है एक बच्चे की दिनचर्या पर। यदि आप उसे कुछ ऐसी चीज़ें बताएं जो उसके टीचर ने नहीं बताया है तो शायद वो मानने से इनकार कर दे। ऐसे में इन बच्चों के, के दिल को समझना बेहद ज़रूरी था। अब इस पूरे बहस को आगे बढ़ाते हैं और इस बहस को आगे बढ़ाने के लिए हमारे पास हमारे तमाम पैनल मौजूद है। हमारे पास चारू शर्मा हैं, किरणमणि त्रिपाठी हैं, ये बच्चों के माता-पिता हैं, और हमारे साथ सारिका अग्रवाल, वो भी एक बच्चे की माता-पिता हैं और माँ हैं। हमारे पास इसके अलावा अगर मैं बाईं तरफ अपनी बात करूं तो हमारे साथ सीमा जी हैं जो एक सरकारी स्कूल के टीचर हैं, और हमारे पास संगीता श्रीवास्तव जी हैं और वो भी एक इंदिरापुरम स्कूल के टीचर हैं। हमारे साथ मीतू सिंह हैं और वो मैंने विशेष तौर पर उनको बुलाया। कई बच्चों के हमने सुना कि उन्हें खेल कूद चाहिए और वो मानव रचना स्कूल से जुड़ी हुई हैं। और हमारे साथ हिशे भूटिया हैं जो बाल मनोवैज्ञानिक हैं, जिनकी बड़ी लंबी चौड़ी डिग्रीज हैं, जो विशेषकर इस विषय पर काम करती रही हैं। और हमारे साथ हमारे एक्सपर्ट पैनल भी है और प्रोफेसर बी आर गुप्ता जो कि शिक्षाविद हैं, और इसके अलावा हमारे साथ चारू जैन जी हैं, प्रिंसिपल यश स्कूल, और इसके अलावा हमारे साथ डीपीएस की प्रिंसिपल डॉली चाना भी मौजूद हैं, और पीजीडीएम के टीचर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं, संजना। और इन तमाम लोगों के साथ हमारे पास गार्डियंस हैं, हमारे पास और भी कई स्कूलों के टीचर्स हैं। आप सभी लोग एक तरह से हमारे लिए पैनल हैं और हमारे सबसे ख़ास पैनल ये बच्चे हैं जहां पर ये अपनी बातें रखेंगे। सबसे पहले मैं शुरू करना चाहूँगी सरकारी स्कूल के टीचर से, जहां पर हमने प्राइवेट स्कूल्स में बड़ी-बड़ी सुविधाएं देखी हैं, हमने उन तमाम चीज़ों को देखा है जो कि कमोबेश कई स्कूलों में होता है, लेकिन जहां सबसे ज़्यादा इस देश में यदि कोई स्कूल है तो वह सरकारी स्कूल है, जहां पर सुविधाओं की घोर कमी हमें दिखती है। इन शिक्षकों को क्या समस्या है ये समझना ज़रूरी है।
आपसे सीमा जी शुरू करूं, आप एक सरकारी स्कूल से जुड़ी हुई हैं। हमने कई सच्चाइयां ऐसी देखी हैं जहां पर, और अभी भी जो हमने रिपोर्ट बनाई है उसमें यही है कि सरकारी स्कूलों में स्थिति बहुत बुरी है। क्या आपको लगता है कि ऐसे में हम उम्मीद करें कि सरकारी स्कूलों की स्थिति को देखते हुए कि अच्छी शिक्षा हम दे पाएंगे उस स्कूल में जो बच्चे पढ़ रहे हैं?
जी बिल्कुल दे पाएंगे, क्योंकि वहाँ पर जितने भी जो भी टीचर आ रहे हैं वो अपनी योग्यता के आधार पर आ रहे हैं और उन्हें इसीलिए ट्रेंड किया जाता है कि आपको जो बच्चे मिल रहे हैं वो बहुत ज़्यादा गरीब परिवार के बच्चे हैं और इन सारी समस्याओं से जूझते हुए जो आपके पास इतनी सुख सुविधाएं नहीं हैं जो कि आपको प्राइवेट स्कूलों में मिल रही हैं, उसके बावजूद आपको अपने जो बच्चों को जो है अच्छी से अच्छी शिक्षा देनी है। वहाँ पर आपको एक से एक योग्य टीचर, मतलब टीचर मिलेंगे जिनकी।
जी आपकी बात है, लेकिन एक और रिपोर्ट है हमारे पास, सरकारी स्कूलों की आ, बात चल रही है और टीचरों की आ, शिक्षा की बात चल रही है। एक रिपोर्ट और भी है जहां पर कई ऐसे संशय उठते हैं कि अगर ऐसे शिक्षक होंगे तो वाकई पढ़ाई की क्या स्थिति होगी। ये रिपोर्ट भी देखिए, इसके बाद इस सीमा जी की इस बात को और विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे।
हमारे देश के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का नाम आपको मालूम है क्या?
हाँ, राष्ट्रपति का नाम श्रीमती प्रतिभा पाटिल है।
जी।
अरे गलत बोल रहे हैं हम।
चलिए फिर से बता दीजिए, जो जो है वो बता दीजिए कौन है?
श्री प्रणब मुखर्जी।
और उपराष्ट्रपति का नाम?
उपराष्ट्रपति का नाम नहीं मालूम है।
Apple A P I L बारह महीना का एक साल होता है। तीन सौ साठ दिन का होता है।
सीमा जी, हमारे पास कुछ ऐसी रिपोर्ट्स हैं जिसमें सरकारी स्कूल के टीचर जिन्हें बहुत पैसा मिलता है सरकार से और अब वेतनमान बहुत अच्छे हैं, लेकिन उन्हें बेसिक जानकारी नहीं थी, कुछ खास शब्दों की जानकारी भी नहीं है।
अब जो टीचर अब हमारे अब आ रहे हैं लगभग 99 के बाद से, वो सारे टीचर बहुत एजुकेटेड हैं। वो पुराने जब समय में टीचर रखे जाते थे उनकी एजुकेशन उतनी नहीं होती थी और उस समय जो वो पढ़ाई करके आते थे उस समय वो इतने ज़्यादा उन्हें मतलब नॉलेज नहीं थी कि किस तरह से बच्चों को ट्रीट किया जाए, किस तरह से नहीं। अब हम जो आ रहे हैं ट्रेंड होकर आ रहे हैं, हम लोगों को सिखाया जा रहा है कि आपको बच्चों के साथ क्या करना है। जैसे कि अब हमें बच्चों को, जैसे आपने यहाँ पे मनोवैज्ञानिक वैज्ञानिक भी रखे हैं, तो हमें देखना पड़ता है कि बच्चा किस स्टैंडर्ड का है, वो क्या कर सकता है, किस लायक है। तो हम लोगों को क्या है, जैसे कि कुछ ऐसा होता है मेरी क्लास में कुछ बच्चे ऐसे हैं कि डायरेक्ट फिफ्थ में आए हैं, वो पढ़े ही नहीं हैं, तो हमें उन्हें फिफ्थ में भी पढ़ाते हैं और साथ में उन्हें अलग लेके चलते हैं, एक्स्ट्रा पढ़ाते हैं ताकि फर्स्ट से और फोर्थ तक का है ताकि वो कवर कर पाएँ।
जी। मनोविज्ञान की आपने बात की है हिशे, आप कई स्कूलों में आप जुड़े हुए हो, कई स्कूलों के आपने बच्चों से ही बातें की हैं। आ, क्या आपको लगता है वाकई हमारे स्कूल में, चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो, बच्चों के बाल मनोविज्ञान पर कभी भी कोई काम होता है, विशेषकर छोटे बच्चों के?
एक teachers as well as parents और एडल्ट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उस बच्चे में क्या खासियत है, वो कहाँ पे लैक कर रहा है, उसको आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी होता है। और स्कूल में I would advise कि हर स्कूल में, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट स्कूल हो, एक काउंसलर ज़रूर होना चाहिए जो वो बच्चा जाके कंफर्टेबली बैठ के, जो टीचर से बात नहीं हो पाती है उसकी, तो उनसे कम्युनिकेट कर सके वो।
यहाँ इतने गार्डियंस हैं, छोटे बच्चों के विशेषकर गार्डियन से मैं बात करूँ, चारू, कभी आपने अपने जिस भी स्कूल में आपका बच्चा पढ़ रहा है, कभी आपने देखा कि वहाँ पर कोई ऐसी काउंसलर हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने बात की हो बच्चों की किसी समस्या के बारे में?
जूनियर स्कूल्स में इस चीज़ की कमी है। तो जो टीचर और स्टूडेंट का रेशियो है that is really way beyond for a teacher to manage.
हम्म।
तो क्या होता है कि जो बच्चे जेन्युइनली पढ़ाई में इंटरेस्टेड हैं वो तो ऑब्वियसली अच्छा कर पाते हैं, पर काफ़ी बच्चे होते हैं जो कि you know they need a lot of attention, उनको पर्सनलाइज्ड अटेंशन चाहिए, उनको सब्जेक्ट को इंटरेस्टिंग बनाना चाहिए।
बिल्कुल। हाँ। हम्म।
उसमें there is a lot of gap, क्योंकि क्या होता है कि जब तक बच्चों का इंटरेस्ट कैसे होगा, बच्चों का इंटरेस्ट तभी होगा जब वो उनको वो सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग लगेगा, और सब्जेक्ट तभी इंटरेस्टिंग लग सकता है if they are faced with some practical issues and problems.
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वो जब तक वो थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल का एक कन्वर्जन नहीं होगा, एक मीटिंग पॉइंट नहीं होगा, तब तक ये गैप रहेगा।
हम्म। जी बिल्कुल। और इस इसी मसले पर बात करने के लिए हमारे साथ डीपीएस ईस्ट ऑफ कैलाश के प्रिंसिपल डॉली चाना भी जुड़ी हुई हैं। बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में। और हम लोग बात ये कर रहे हैं कि छोटे बच्चों की भी अपनी एक साइकोलॉजी है, अपना एक मनोविज्ञान है जिसे शायद ही कभी ध्यान में दिया जाता है, लेकिन आपने इस पर बहुत काम किया है। किस तरह से आप लोग इस समस्या से निपटते हैं?
हाँ, मैं क्लास टीचर भी रह चुकी हूँ, मैं सब्जेक्ट टीचर भी रह चुकी हूँ। ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर आपका पैशन है टीचिंग और अगर आप क्लास में सिंसियरली जाते हैं तो ऐसा कभी भी नहीं है कि आपको ये नहीं पता चलेगा आपका बच्चा कैसा है। मेरे पास ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस हैं which I don't think I have so much time to explain to you that we can work. I I just want to tell you, एक छोटा बच्चा हमारी नर्सरी में है, वो वॉशरूम में जाके did not want to do susu because he thought that he will float into the pot. Two days back, I have been working with him. Today, the mother came crying and telling me, ma'am, I have taken off his pamper and he has said that he does susu on his own. It's just there was a lot of fear. We had to work with a lot of compassion with that child. I actually went to the washroom with him. He's my little nursery baby, and he came to me, Dolly ma'am, maine susu khud kiya. Now that was wonderful. I had tears in my eyes. I had tears when that little child came and the mother came and hugged me and said, Dolly ma'am, thank you for helping. And my teachers were there. So my nursery teachers had been working with that child and I had been working, and I think, so there's nothing that is impossible. Everything is possible. It's just that we have to take each and every child as an individual and work with that child.
चारू जी, आप प्रिंसिपल भी हैं, जैसा कि हमने डॉली जी का भी सुना कि किस तरह की समस्या थी, और एक प्रिंसिपल की यदि बात करें तो पूरे स्कूल की जिम्मेदारी है उस पर, छोटे बच्चों से लेके बड़े बच्चों पर, और जितने बच्चे उतना मनोविज्ञान, उतनी समस्याएं। क्या कभी कोई ऐसी समस्या आपको भी आई और आपने उसको किस तरह से डील किया हो?
देखिए, अधिकतर केसेस में बच्चे एक्सपेक्ट करते हैं कि टीचर्स उनको हेल्प करें, चाहे वो छोटे बच्चे हो, प्राइमरी सेक्शन के हो, मिडिल सेक्शन के हो या सीनियर सेक्शन के हो।
जी।
बच्चे हमेशा एक्सपेक्ट करते हैं कि टीचर्स उनकी किसी भी एरिया में हेल्प करें। And what I believe is the teachers should come out and they should help. There are a lot of times when there are, uh, because of certain rules and regulation, they are bound with it. They don't want to come out and help the children. तो उस केस में क्या होता है, टीचर्स अपने इंस्टीट्यूट, अपने ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स एंड रेगुलेशंस की वजह से भी एप्रीहेंशंस में रहते हैं, जिसमें वो लोग हेल्प नहीं करते हैं।
जी।
अमूमन टीचर्स को यही काउंसलिंग दिया जाता है। जब हम लोग काउंसलर्स बैठाते हैं स्कूल के अंदर, तो जो काउंसलर्स होते हैं वो टीचर्स के लिए भी काउंसलिंग करते हैं, पेरेंट्स के लिए भी काउंसलिंग करते हैं और बच्चों के लिए भी काउंसलिंग करते हैं। अधिकतर स्कूलों में अगर काउंसलर्स ना भी हों तो वहाँ पर एकेडमिक कोऑर्डिनेटर्स एज अ
लेकिन छोटे बच्चों के लिए नहीं है मैम। अफसोस इस बात का है कि बड़े बच्चों के लिए तो है, सिक्स क्लास से सब चीज़ें शुरू हो जाती हैं, पर जो बच्चे नन्हे हैं, जो आप नर्सरी से लेके और फिफ्थ तक, उनकी भी अपनी समस्याएं हैं। देखिए आपने, हमने देखा है किस तरह की उनकी समस्याएं हैं और उन बच्चों पर कभी ध्यान नहीं दिया जाता। शिक्षक, अभिभावक और बच्चों के आपसी संबंध को कैसे पुख्ता किया जाए ताकि हमारा भविष्य सुरक्षित रख रह सके और जिस पर सही प्रभाव पड़ सके।
समस्याएं क्या हैं ये समझना ज़रूरी है और इसलिए हमने बच्चों से भी बातें की, बच्चों ने अपने दिल की बात कही है और आगे भी वो अपनी बातें रखेंगे। लेकिन एक बात जो अब तक इस बहस में सामने आई है वो है कि कहीं ना कहीं स्कूलों के अंदर बाल मनोविज्ञान को समझने की कमी है और न केवल यही बल्कि इसके अलावा तमाम ऐसी समस्याएं हैं जिस पर हमें सोचने की ज़रूरत है। सोचने की ज़रूरत ये भी है कि केवल अभिभावकों की सुनी जाए, केवल बच्चों की सुनी जाए या शिक्षकों की भी समस्याओं को सुना जाए। हमारे साथ कुछ शिक्षक भी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि किस तरह की समस्याएं उन्हें आती हैं। हमारे साथ इंदिरापुरम पब्लिक स्कूल की मिस संगीता श्रीवास्तव जी मौजूद है। संगीता जी, आप एक पब्लिक स्कूल की टीचर हैं और जाहिर सी बात है कि तमाम समस्याएं आपको भी आती होंगी। अभिभावकों का एक सीधा टारगेट होता है कि शिक्षकों ने ये नहीं किया। आप लोगों को कैसी समस्याएं आती हैं?
आ, सही बोला आपने, यही टारगेट होता है। ज़्यादातर पेरेंट्स ऐसे ही एकदम फ्यूरियस मूड में हमारे पास आते हैं पीटीएम्स में, मैम हमारा बच्चा ये नहीं कर रहा है, मैम हमारा बच्चा वो नहीं कर रहा है। जब हम उन्हें सहूलियत से ये पूछते हैं कि आप उसके साथ क्या कर रहे हो, मैम हमने बहुत महंगा ट्यूशन लगा रखा है, वो ट्यूशन लगा के एक अपना इतिश्री समझ लेते हैं कि हाँ हमने बहुत बड़ी जिम्मेदारी पूरी कर दी, सुबह स्कूल भेज के जिम्मेदारी पूरी कर दी और शाम को ट्यूशन भेज के जिम्मेदारी पूरी कर दी।
हम्म
लेकिन वो बच्चों के मनोभावों को समझने की कोशिश ही नहीं करते, बस वो डांट के
जी, बड़ा आरोप है ये। ऐसा लगता है किरण, आप एक गार्डियन है, ऐसा लगता है आपको?
एक सीमित दृष्टिकोण है। अगर हम ब्रॉडर एंगल से देखेंगे तो ऐसा सब जगह नहीं है। It is just one point of opinion, not all. I am a mother, I left my job for my children and I make it a point. I am जिस जगह मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं मैं बहुत खुश हूँ। मैं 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 पढ़ाई के तरीके से भी बहुत खुश हूँ, वहाँ पे टीचर्स भी हैं और कुछ चीज़ें हैं जिसको जिसको इम्प्रूव करना है, पर खाली टीचर के ऊपर जिम्मेदारी डालना और मात्र पेरेंट के ऊपर डालना दोनों ही गलत होगा।
जी। जी, दोनों ही गलत है। और जी
और हमारे को मिलकर साझेदारी में काम करना है, ठीक है ना।
जी
Holistic approach has to be seen.
बिल्कुल,
खाली शाम को मिलना ये भी गलत है।
हाँ।
बच्चे का बीच बीच में the word comes is quality we should see.
Ji
Parent को क्वालिटी टाइम बच्चे को देना है और टीचर को भी क्वालिटी टाइम, ना कि पीरियड पास करना है।
जी बिल्कुल। और स्कूल्स में क्या क्वालिटी टाइम मिल रहा है बच्चों को, ये समझना जरूरी है।
That's very important.
हमारे साथ प्रोफेसर बी आर गुप्ता मौजूद हैं। गुप्ता जी, आप आप वो हैं जो ऑर्थोडॉक्स एजुकेशन से लेके एक मॉडर्न एजुकेशन दोनों के साक्षी रहे हैं, दोनों के गवाह हैं। क्या आपको लगता है कि आज के जो हमारे स्कूल्स हैं वहाँ पर बच्चों को क्वालिटी टाइम मिल पा रहा है?
प्राइमरी, फिर सेकेंडरी और उसके बाद हायर एजुकेशन, तीनों स्तर पर शिक्षा के अंदर मुझे लगता है कि माँ बाप भेज देते हैं और अध्यापक होते हैं, माँ बाप होता है, तीसरा पक्ष सोसाइटी होती है।
जी।
तीनों मिलके एक छोटे से बच्चे की पर्सनैलिटी को हम आगे लाते हैं।
हम्म।
माँ बाप का काम, अध्यापक का काम और फिर समाज का उसका, इसमें बच्चा पलता है, बड़ा होता है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन अध्यापक बनने के लिए क्या जरूरी है? आपका गुजराती प्राइम मिनिस्टर है, गुजराती में टीचर को मास्टर साहब कहते हैं, मास्टर, ता नहीं बोला जाता, तर बोला, मास्टर, जिसका स्तर माँ की तरह हो वही अध्यापक बने, नहीं तो मत बने।
जी। माँ का स्तर हो जिसको, जी। हम्म।
तो माँ जैसा प्राइमरी स्कूल में कम से कम टीचर वैसा ही होना चाहिए।
वैसा ही होना चाहिए। लेकिन यहीं पर अब एक जी।
और यही, यही डिमांड होती है कि एक घर की माँ है और एक स्कूल की माँ है।
जी। जी बिल्कुल, लेकिन जी।
लेकिन, लेकिन जो सबसे बड़ी समस्या बच्चों ने उठाई है कि एक 50 मिनट का पीरियड है बच्चों के लिए और 50 अगर छात्र हैं तो एक मिनट में वो क-, काम भी नहीं देख पाता है।
जी। हम्म। हम्म।
एक बहुत बड़ी जो दिक्कत आ रही है।
जी, और जी बिल्कुल, और यहीं पर एक समस्या ये भी आ रही है कि जब टीचर्स को बनाया जाता है, जब टीचर्स को कोर्सेज कराए जाते हैं, वहां पर क्या ये सब चीजें हैं?
हाँ, वो, वो एक, एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी जरूरत वहां पर है।
और हमारे साथ संजना मौजूद है। संजना, क्या आपको लगता है कि जब टीचर्स को बनाने के लिए जो कोर्सेज हम करते हैं, चाहे वो बीएड करें या पीजीडीएम करें, क्या वहां पर इन सब चीजों का ख्याल रखा जाता है? क्या वहां पर इस तरह की शिक्षा आपको मिलती है?
बेसिकली जैसे हम जिन स्टूडेंट्स के साथ डील करते हैं तो वो ये है कि जो टीचर्स हैं और पेरेंट्स हैं, हमारे पास जितने स्टूडेंट्स हैं दे आर ऑल ग्रेजुएट्स, तो हम ये अपना रोल प्ले कर चुके होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक तरीके से उनकी साइकोलॉजी ऑलमोस्ट डेवलप हो चुकी होती है।
हम्म।
सो आई थिंक, uh, अगर नहीं रखा जाता है तो it is very important, you need to have that, uh, empathy, What we से, कि not only from the point of view of the teachers और the parents, it is the students जिन पे फोकस होना चाहिए, कैसे वो ग्रूम कर रहे हैं।
hmm. हम्म। हाँ। हम्म।
हमारा रोल डबल हो जाता है, We have to be a teacher also And a trainer also, बिकॉज स्कूल के बाद बच्चा शायद पास आउट होता है अपना रिपोर्ट कार्ड लेके, हायर एजुकेशन एंड एवरीथिंग।
हम्म। hmm. बिल्कुल। हम्म।
हमारे वहाँ से जब स्टूडेंट जाता है तो along with that degree He gets out with a job, जिस चीज़ के लिए वो बचपन से मेहनत कर रहा होता है।
hmm. हम्म। हाँ।
So I think it is very important, वो ओवरऑल डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। जी बिल्कुल, लेकिन इस बीच में शिक्षक और अभिभावक के बीच कैसा संबंध होना चाहिए, ये इसके लिए हमारे साथ, जैसा कि मैंने आपको बताया कि डीपीएस ईस्ट ऑफ कैलाश की प्रिंसिपल डॉली चौना भी जुड़ी हुई हैं। क्या लगता है मैम कि आपको वाकई किसी ऐसे संबंध की ज़रूरत है शिक्षक और अभिभावक के बीच ताकि क्वालिटी टाइम बच्चों को मिल सके, क्वालिटी एजुकेशन, अ, मिल सके, इसके लिए क्या कोई ऐसा विजन है आपके पास?
नहीं, आजकल तो पेरेंट्स, अ, बड़े अवेयर हैं। पेरेंट्स, अ, पेरेंट टीचर मीटिंग्स होती हैं स्कूल में। पेरेंट्स, एटलीस्ट हमारे स्कूल में पेरेंट्स आर फ्री अलाउड।
स्कूल में आके वो बैठते हैं। अगर बच्चा काम नहीं कर रहा है तो वी अलाउ द पेरेंट्स कि स्कूल में आके आप क्लास में बैठिए, टीचर के साथ इंटरेक्ट करिए। बच्चे को भी पता है कि मेरे पेरेंट्स और मेरे टीचर्स मिल के काम कर रहे हैं। सो, ऐसा मुझे लगता नहीं है कि आ, ऐसा कोई गैप रियली है, और अगर गैप है तो वो gap can be covered up if we interact as teachers and parents, we interact well with the children, with the parents. So we need to, the parents and the teachers need to combine together to work for the welfare of the child.
दूसरा सवाल यहीं पर उठता है डॉली जी कि जिस तरह से तमाम चीज़ों को हो, होने के बावजूद आखिर ऐसी स्थितियां क्यों बनती हैं? विशेषकर मैं आपके स्कूल की भी बात करूं तो क्या आपने कभी इन सब चीज़ों पर ध्यान दिया है, और अगर यदि दिया है तो उसका क्या रिजल्ट आपने देखा है?
Uh, communication gap. Uh, I don't think in the junior school, I'm talking about the junior children, that there is any communication gap. The teachers, at least in my school at DPS East of Kailash, treat the children like mothers. So just like a mother and a, a child relationship is what we follow in our school.
ji
That is what we try our best.
ji जी जी बहुत शुक्रिया, आपने इन तमाम चीज़ों को अब हमारे सामने रखा। लेकिन चारू जी, जैसा कि डॉली जी बता रही हैं कि जूनियर क्लासेस में कम से कम उस स्कूल में ध्यान रखा गया, लेकिन वाकई आपको लगता है कि जूनियर क्लास के बच्चों को बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ों पर ध्यान दिया जाता है, पीटीएम के द्वारा या तमाम अन्य इस तरह काउंसलिंग करके उन्हें उस दिशा में बढ़ाने की कोशिश की जाती है जिस दिशा में बच्चा जाना चाहता है। बच्चा खेलना चाहता है, उसके पीरियड्स होते हैं। बच्चा उस वक्त, जैसा कि हमने देखा कि बच्चों ने कहा कि हमें तो पीई चाहिए, रोज़ पीई चाहिए, लेकिन वो होता नहीं है बच्चों के लिए। तो क्या ऐसा नहीं लगता है कि अभी भी कहीं कोई प्रॉब्लम है जो समझना पड़ेगा टीचर्स को?
देखिए, जहाँ तक हमारे स्कूल का कहना है तो हमारे स्कूल में प्राइमरी विंग में we have assistant teachers along with the main teachers.
हम्म हम्म हम्म
तो एक ही क्लास में दो दो टीचर्स प्रेजेंट होती हैं। बच्चों को इंडिविजुअली कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो वहाँ पर एक ही क्लास में जिसमें मैक्सिमम 35 स्टूडेंट्स हैं, 35 टू 40 स्टूडेंट्स होने के बाद दो दो टीचर्स के प्रेजेंट होने से कोई भी प्रॉब्लम आ रही है वो इमीडिएटली सॉल्व होती है।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद पेरेंट्स के संग इंटरेक्शन वीकली होता है।
हम्म
पेरेंट्स आके अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं, टीचर्स उनकी वहीं पे प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं और इंटरैक्टिव सेक्शन होने की वजह से समस्याओं का समाधान होता है।
समस्याओं का समाधान होता है, लेकिन होता है या नहीं ये सवाल अहम है।
ये एग्जैक्टली होता है।
जी आ, ऐसा लगता है सारिका, आप एक पेरेंट भी हैं, आपको लगता है कि महज टीचर से बात कर लेने से बच्चे की समस्याओं का समाधान हो जाता है? आपसे मैं स्पेशली इसलिए पूछ रही हूँ कि आप एक बॉय चाइल्ड की पेरेंट हैं और उनकी समस्याएं अलग होती हैं, उन बच्चों की डिमांड अलग होती है। लड़कियां आमतौर पर शांत मानी जाती हैं। लगता है आपको कि बस बात कर लेने से समस्या हल हो जाती है?
जी नहीं, सिर्फ बात करने से समस्या हल नहीं होती है।
हम्म।
जितना ध्यान टीचर को देना होता है उतना पेरेंट्स को भी देना पड़ता है। बच्चा स्कूल से घर आता है, हम डेली उसकी एल्मनक चेक करते हैं, उससे पूछते हैं आज स्कूल में क्या हुआ, क्या पढ़ाई हुई।
हम्म।
अब जैसे कोई चीज़ ये भूल जाता है टीचर से बोलना, तो टीचर का ये फ़र्ज़ बनता है कि अगर बच्चे ने वो काम नहीं किया है तो टीचर एक दो दिन में उस बच्चे से टीचर को पूछना चाहिए कि उस बच्चे ने वो काम किया है कि नहीं।
हम्म।
वन वीक बाद टीचर बोलती हैं कि अरे तुमने तो ये काम किया ही नहीं, तुम्हारा काम दो दिन में हो जाना चाहिए था।
हम्म।
तो ये तो बिल्कुल गलत बात है।
हम्म।
टीचर को अगर बच्चा एक दो दिन में काम नहीं दे रहा है तो टीचर को रिमाइंड कराना चाहिए और या एल्मनक में लिख देना चाहिए कि भाई बच्चे को ये काम करके लाना है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल बिल्कुल। और यहाँ जी, और यहाँ पर ये सब समस्याएं होती रहती हैं। आ, हमारे पास कई और टीचर्स भी हैं और कई और गार्डियंस भी हैं। आप लोग को किस तरह की समस्याएं होती हैं जब आप स्कूल जाते हैं? मैं गार्डियन से पूछना चाहूँगी। आप सभी आ, इसमें आ, कोई गार्डियन भी है? अगर टीचर भी है, वो अपने आप में एक गार्डियन भी होता है। किस तरह की समस्याएं होती हैं एक टीचर के तौर पे आप पहले ही बताएं।
देखिए, शिक्षक के रूप में मेरा अपना मानना है कि अलग-अलग कई तरह की समस्याएं हैं, लेकिन ये सारी समस्याएं शहर के परिप्रेक्ष्य में काफ़ी छोटी हैं और जबकि गांव के परिप्रेक्ष्य में बड़ी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अ, मैं अपने गांव जाता हूं तो वहाँ पे स्कूलों में जो समस्याएं हैं, उन समस्याओं को देखने पे आपको भारत की वास्तविक समस्याओं का आभास होगा, क्योंकि यहाँ शहरों में थोड़ी बहुत जो परेशानियां हैं वो पेरेंट्स और टीचर्स के बीच के इंटरेक्शन से रिलेटेड हैं या फिर थोड़ी बहुत बेसिक डेवलपमेंट से रिलेटेड है, अम्यूनिटीज़ इंक्रीज करने से रिलेटेड है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
भारत की सच्चाई ज़्यादा अच्छी तरह से समझ।
बिल्कुल, और हमारे साथ सरकारी स्कूल के कई टीचर्स हैं और हमारे साथ इस वक्त राजपाल सिंह शास्त्री जी मौजूद हैं, जो स्वयं एक सरकारी स्कूल के टीचर हैं। जैसा कि आपने बताया है कि गांव के स्कूलों की हालत कुछ और ही है। राजपाल जी, विशेषकर गांव में सरकारी स्कूल होते हैं, ऐसे में जिस जो स्थिति हम देख रहे हैं, एक सच्चाई ऐसी है जहां पर उन बच्चों को मूलभूत सुविधाएं भी नहीं मिलती हैं। ऐसे में हम कैसे एक अच्छे भविष्य की कल्पना कर लें?
देखिए, मैं एक ऐसे क्षेत्र से भी संबंध रखता हूँ जो वास्तव में बिल्कुल देहात है, जहाँ पर दूर दूर तक सुविधाओं का कोई नामो निशान नहीं।
जी। हम्म।
सरकारी जो स्तर पर सुविधाएं मिलती हैं वो भी वहाँ पूर्ण रूप से पर्याप्त नहीं है।
हम्म।
उसके बावजूद मैं श्री संत विनोबा इंटर कॉलेज वैदपुरा, जो ग्रेटर नोएडा में पड़ता है,
हम्म। हम्म।
उस स्कूल से जो मैं अपने स्कूल की आपको स्थिति बता रहा हूँ, अभी हमारे यहाँ पर हमारे एक प्रधानाचार्य जी आए, ट्रांसफ़र उनका होकर आया 2009 में।
हम्म। हम्म। जी।
जब उस स्कूल की संख्या मात्र 200 सवा दो सौ के पास थी, हाई स्कूल तक था वो।
हम्म।
और जब वो आए तो उन्होंने उसकी संख्या को आज की डेट में सत्रह सौ अठारह सौ की स्ट्रेंथ में वहाँ पर इस समय है।
जी, लेकिन जी।
मैं मैं जो कह रहा हूँ, जो चीज़ मैं कहना चाह रहा हूँ, आप देखिए उस तो वो उस आखिर क्या कारण हुआ आपसे पहले उसकी जो मतलब संख्या थी मात्र 200 थी और आज 1800 है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये कर्मठता होती है व्यक्ति की। व्यक्ति अपने अंदर जो कर्मठता, हम बहाने तो बहुत कुछ लगा सकते हैं, हम तो वीर उसे ही मानते हैं जो बिना सुविधाओं के बिना हथियारों के लड़ते हैं।
हम्म। जी बिल्कुल, ज़रूरी है कि टीचर गंभीर हो जाए और कर्मठ हो, तब शायद कोई तस्वीर बदल सकती है।
कि हाँ, टीचर गंभीर कर्मठ हो
जी बिल्कुल, और तस्वीर बदलने की इस कोशिश में कुछ बच्चे भी हैं जो बोलना चाहते हैं अपनी बात, और उनकी जो शिकायतें हैं वो क्या है, चाहे वो वो इन सब चीज़ों से ऊपर है, जो शिक्षा का अभिभावक इन तमाम चीज़ों से ऊपर है।
तब सब बदल सकती है।
किस तरह की बात है आप?
Pleasant morning to all of you present here. The my problem is according to the school is that during um, examination, half yearlies, SA1, SA2, we have lot of activities that should not be there during exams.
hmm. hmm. Hmm.
So they both the both are the main and it's a big pressure on us and as well as from our parents to choose this subject, to choose this subject, to have in participate in these activities and many others.
जी बिल्कुल, और हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बड़ी बात है ये ये थोड़े से बड़े बच्चे हैं। चारू, आपका आपकी जो बिटिया है वो भी एक बड़ी है। वाकई एक प्रेशर बच्चे झेलते हैं कि अभी तुम ये करो वो करो, यहाँ तक कि उनके चॉइस के जो थर्ड लैंग्वेज है उसमें भी हम अपनी बात घुसा लेते हैं कि नहीं नहीं तुम संस्कृत पढ़ो, तुम जर्मन पढ़ो। वाकई क्या ऐसा नहीं लगता है कि हम लोग ज्यादती कर रहे हैं?
I totally agree with you that, you know, because of competition, and I think there is a larger picture that because of the population of India, consequently there are so many children vying for so little seats in colleges.
हम्म।
तो यही हो जाता है that, you know, we have no other choice but to put pressure on our children and put our ambitions on them कि आप uh, ये चॉइस, जैसे फॉर एग्जांपल मेरी बेटी ने जर्मन लिए है, पर मेरी एक्सपेक्टेशन मेरे बेटे से है कि आप स्पेनिश लो, क्योंकि Spanish is much more widely you know spoken language in the world now, and if he wants to study abroad then Spanish आप करिए।
hmm. जी। जी। बिल्कुल, और
तो
इसको कैसे झेला जाए, उसको कैसे समझा जाए? हिशे, बहुत बड़ा सवाल है कि न केवल स्कूल में हम साइकोलॉजी नहीं समझ पा रहे हैं बच्चों की, घर में भी हम बच्चों को नहीं समझते। और बीइंग अ वर्किंग वुमेन और बीइंग अ बिजी पेरेंट्स, हम बस अपने ऑर्डर्स दे देते हैं, तुम्हें ये करना है, तुम्हें वो करना है। कैसे इसको टैकल करें?
I think first of all हमें uh, उस बच्चे का एज का साइकोलॉजी समझना इम्पोर्टेंट है। As she I think is an adolescent age, तो एडोलेसेंट एज में बहुत कंफ्यूजन स्टेट रहता है, उसका माइंड रहता है कि ये भी कर लूँगा, ये भी कर लूँगा, मैं ये भी कर सकता हूँ।
हम्म।
उसका एम्बिशन हर टाइम चेंज होता रहता है। उस टाइम पेरेंट्स को पेशेंट रहना पड़ता है, उसको समझाना होता है कि देखो इससे करने से रिजनेबल आंसर्स देनी पड़ती है उसको, ना कि आप ज़बरदस्ती उसको पुश करो कि अच्छा ये कर सकते हो वो कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
उस टाइम पे वो बच्चा कुछ नहीं कर पाता।
जी बिल्कुल, और ये कंफ्यूजन स्कूल्स में भी होता होगा, टीचर्स के सामने भी ये कंफ्यूजन आता होगा। जब आप लोग के सामने, आप एक टीचर हैं, जब भी आप लोग के सामने इस तरह के कंफ्यूजन आते हैं, किस तरह से आप डील करती हैं उससे?
देखिए, सबसे पहले तो जैसे अगर बच्चे हमारे सामने कोई भी कन्फ्यूजन लेकर आते हैं कि हम कौन सा सब्जेक्ट लें या हम क्या चूज़ करें, उस समय बच्चों की मेंटालिटी और उनका एक उनकी रुचि, उनका रुझान और विषय में उनकी कितनी पकड़ है वो हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म। हम्म।
कि अगर एक बच्चा जो हम जानते हैं कि अगर वो गणित नहीं कर पा रहा या वो नहीं कर सकता और वो चाहता है कि हम उसको मैथ्स भी स्ट्रीम उसको प्रोवाइड कर दें, तो वो एक तरीके से बच्चे के भविष्य के साथ खिलवाड़ करना होगा, क्योंकि बच्चा जिस फील्ड में माहिर है क्यों नहीं वो उस क्षेत्र में आगे बढ़ता।
हम्म। हम्म। लेकिन जी, लेकिन वही तो वही तो समस्या है, बच्चे को लग रहा है कि मैं इस फील्ड में माहिर हूँ और मुझे जबरदस्ती दूसरे में डाला जा रहा है। इसको गुप्ता जी बहुत गंभीरता से लेने की ज़रूरत है। और क्या हमारे देश में कोई इस तरह की व्यवस्था है जब बच्चों की प्रतिभा को बचपन में ही आंक लिया जाए? तमाम विदेशों में है इस तरह की चीजें।
हमारा ये ये बच्चे इन दिनों बदलते हैं, जिस एज में हैं ये स्कूलों के बच्चे हैं, छठी से लेकर बारहवीं तक कभी डॉक्टर बनूंगा, कभी इंजीनियर बनूंगा, पायलट बनूंगा, कभी ये बनूंगा, पचास तरह के वो रास्ते सोचते रहते।
जी। हाँ। जी। जी। जी बिल्कुल। और ऐसे में ये लगता है कि जी ये लग, लगता है कि प्रायोगिक शिक्षा जो होनी चाहिए जी, उन, उनको आ, उनकी शिक्षा में उनको इन्वॉल्व किया जाए, प्रायोगिक शिक्षा दिया जाए, तब शायद तस्वीर बदल सकती है और तब शायद बच्चों को भी ज़्यादा मज़ा आ सकता है।
ये दिक्कत है, इसमें सोचना पड़ेगा आपको कि इन्वॉल्वमेंट कोई होनी चाहिए कोई काम के साथ।
फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बच्चों की इच्छाओं को जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या चाहते हैं। और एक बेहद अहम विषय है बच्चों के जीवन में के अलावा जो बेहद अहम है वो है खेल। क्या हम खेल के प्रति संजीदा हैं और क्या उनको खेल खेल के खिलाते हुए क्या हम पढ़ा भी सकते हैं? और अब एक अहम मसला उठा है, वो मसला है कि बच्चों को किस तरह से हम तो प्रोत्साहित करें कुछ ऐसा करने के लिए जिसमें उनका मन भी लगे और जिसमें वो खेल भी सकें और पढ़ भी सकें। पहले जानते हैं कि वाकई क्या बच्चों को खेलने के लिए उतना वक्त मिलता है। ज़रूरी है किसी भी देश के स्वास्थ्य के लिए कि उसके बच्चे स्वस्थ हों, उसके बच्चों का भविष्य तभी सुरक्षित हो सकता है जब वो तन और मन दोनों से स्वस्थ हों। और इसमें खेल एक अहम भूमिका निभाता है। लेकिन क्या स्कूलों में स्कूल ग्राउंड्स हैं? अगर स्कूल ग्राउंड्स हैं भी तो क्या अभिभावक या शिक्षक उन्हें खेलने को प्रोत्साहित करते हैं? बच्चों से जानते हैं। प्राची, बहुत सारे बच्चे हैं आपके पास, क्या कई बच्चों ने पहले डिमांड भी रखी कि उन्हें खेलने को नहीं मिलता, क्या सच्चाई है? बड़े बच्चों से भी पूछिएगा और छोटे बच्चों से भी।
अपने स्कूल के बारे में मैं बताऊँ तो बास्केटबॉल एक गेम है जो हमारे स्कूल में अभी फ़िलहाल हम नहीं खेल सकते क्योंकि हमारे पास ना तो कोई कोर्ट है फ़िलहाल और ना ही कोई बास्केट है। तो एक चीज़ होती है कि हम थोड़ा जल्दी वो चीज़ लाएँ। तो मेरा।
यानी बच्चों को ऐसी सुविधाओं के साथ स्पोर्ट्स ग्राउंड चाहिए।
हमारा जैसे in one week we have only one period for games. So in my point of view हम जैसे like boys and girls both उनको overall किसी एक स्पोर्ट या फिर the sports which they like, they should get an opportunity and the uh, facilities so that they can develop their skills in sports.
बिल्कुल।
स्कूल्स में फ़िज़िकल एजुकेशन पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। I am a PE student, तो यूजुअली टीचर जो होते हैं बेसिकली क्या करते हैं, थ्योरी पढ़ाते हैं, बैठ जाते हैं, बट फिर प्रैक्टिकल्स पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता बिकॉज़ उसमें उनको कुछ करना पड़ेगा।
सरकारी स्कूलों पर भी पूछ लेते हैं कि वाकई आपको लगता है कि सरकारी स्कूलों में भी, अभी हमने पढ़ाई की बात की है, लेकिन सरकारी स्कूलों में सबसे ज़्यादा कमी होती है इस बात की कि अगर हैं तो बहुत कुछ पीरियड्स भी हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि आपको इतने अनुदान, इतनी मदद मिलती है कि आप बच्चों को वो सब कुछ दे सकें खेल के रूप में भी?
हम लोगों की पूरी कोशिश रहती है कि हम लोग उन्हें जो है कि खेल खेल में भी पढ़ाएं। उसके अलावा हम लोगों को वीक में मतलब लास्ट पीरियड जो रहता है वीक में दो दिन ये दिया जाता है कि आप उन्हें एक मतलब जो है एक पीरियड पूरा गेम्स ही गेम्स कराओ बच्चों को।
हम्म। हम्म।
तो हम मैंने अपने स्कूल में मतलब पर क्लास का कर रखा है, अपने एक टाइम टेबल बना रखा है कि इस क्लास को आज खिलाना है, इस क्लास को आज खिलाना है।
हम्म।
हमारे यहाँ एक मैडम है मीना राठौर मैडम, वो ये खेल का काम जो है बहुत अच्छा करती हैं।
हम्म। जी, लेकिन क्या आपको लगता है कि एक बच्चा पूरे हफ्ते में महज दो पीरियड्स खेल के और स्वस्थ रह सकता है?
और।
किसी को लगता है ऐसा?
नो।
कितना चाहिए बच्चों को खेलने के लिए, कितना वक्त चाहिए? स्पोर्ट्स ऑफिसर है हमारे साथ मीतू सिंह, कितनी देर चाहिए एक बच्चे को एवरेज खेलने के लिए?
आई थिंक घंटे, दो घंटे। It's very daily, very important, each and every day.
रोज? आप खुद भी एक स्कूल से जुड़ी हुई हैं, लगता है आपको कि स्कूल में इतना ध्यान दिया जाता है स्पोर्ट्स पर जितना देना चाहिए?
Uh, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन ये एक ऐसा एरिया है जहाँ हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, बिकॉज स्पोर्ट्स हमें सिर्फ फिज़िकल एक्टिविटीज़ जो होता है उससे आप फिट भी रहते हो, फिजिकली फिट रहोगे, you will be able to do so many things in life.
हम्म। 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 हम्म।
आपको परसिवरेंस, पेशेंस लेवल आपका हाई होता है, आप में टीम वर्क करने का जो कैपेसिटी होता है वो इंक्रीज होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
You know how to work in team, so it's very important.
hmm.
Sports is very important in day to day life because it will keep you fit mentally, physically.
hmm.
The moment you go in uh, sports field, any game area, आपको लगता है कि आह अभी मैं बिल्कुल फ्री हूँ, फ्री हूँ, या लड़का जो भी हो, गर्ल्स एंड बॉयज़ व्हाटएवर, उनको लगता है कि now I just don't have to think anything negative, class में क्या करना है, पढ़ाई करना है, they are free, they are freely there to play, and that gives you instant एक ऐसा हार्मोन सिक्रीट होता है हमारे, we feel very good.
hmm. जी। जी। बिल्कुल, और हाँ, हाँ, बिल्कुल, और हमारे जी।
इंस्टेंटली हम लोग हैप्पी होते हैं।
बिल्कुल, और शायद यही वजह है।
मैं मैं ये पूछ कहना चाह रही हूँ यहाँ पे कि ये ज़रूरी नहीं है कि खेलने के लिए उसे पीरियड दिया जाए कि आप खेलो ही, उसको पढ़ाया जा खिलाना ही है।
जी आ, हाँ हम्म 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 लेकिन यहाँ जी हाँ
तो यदि जैसे हम लोग उसे सोलर सिस्टम के बारे में बता रहे हैं, हम लोग उसे खिला सकते हैं, बीच में सन बना दिया, उसके आगे जो है हमने उसके जो है।
जी, लेकिन यहाँ पे हम लोग ये बात कर रहे हैं कि खेलते खेलते पढ़ना तो ज़रूरी है, लेकिन एक पूरी तरह से खेलना, जब वो बच्चा ग्राउंड में जाए, खुल के खेले, वो भी तो ज़रूरी है। और शायद इस ज़रूरत को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी समझ चुके हैं, जब उन्होंने शिक्षक दिवस को जब बच्चों से बातचीत की, इस पर सबसे ज़्यादा जोर दिया।
It's, you can uh, always opt a career in it.
ji बिल्कुल।
It's uh, I myself, uh, I have done so many things, but uh, I like sport.
हाँ
मैं गेम मुझे इतना पसंद है.
हाँ।
Till the time I'm playing golf.
हाँ।
I have chosen earlier. I have played. Uh, मैंने uh, in uh, national cricket खेला हुआ है इंडिया की तरफ से.
जी।
बट I think कि uh, लड़कियों के लिए उतनी ज़्यादा सुविधा नहीं है इसमें जिस हाँ जितना होना चाहिए।
जितना स्कूल में होना चाहिए। हाँ।
Now डेज इतना सारा अब तो हमें जहाँ मैं हूँ I think there I have seen मतलब हर एक चीज़ का मैंने ध्यान रखा है बारीकी से कि गर्ल्स प्लस बॉयज़ दोनों को अच्छी तरीके से खेल का uh, हमें एनवायरनमेंट we should give environment.
हाँ। जी बिल्कुल मिले। और यहाँ पर गार्डियंस की भी भूमिका भी बेहद अहम हो जाती है। मैं तमाम गार्डियंस से जानना चाहूँगी, आप सभी कितना इनकरेज करती हैं अपने बच्चों को खेलने के लिए? चारू, आप कितने देर चाहते हैं कि आपका बच्चा खेले?
Uh, very honestly, I feel that there has to be a balance, and sports is very, very important, not only for boys but also for girls.
hmm Hmm
So both my children, I give a lot of emphasis कि इनको खेलने का dedicated time on a daily basis होना चाहिए, क्योंकि also like we just saw in the discussion that इसमें पेरेंट्स का रोल ज़्यादा है बजाय कि स्कूल के, because the facilities are some in school, some schools they are there, some they are not there, and also the emphasis on a daily basis like children themselves expressed is not there.
hmm जी। बिल्कुल।
तो फिर वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी पेरेंट्स के ऊपर ही आ जाती है that depending on the aptitude of the child हम लोग उनको अकेडमीज़ में इंट्रोड्यूस कराएं, उनको डेडिकेटेड you know time दें so that they go out and play.
हम्म हम्म लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं लगता कि प्रेशर जो है, वो ग्रेडिंग का जो प्रेशर है और जो एग्जामिनेशन का जो प्रेशर है, उस वजह से जब भी ये खेलने का वक्त आता है हमें तुरंत याद आ जाता है कि अभी एग्जामिनेशन होने वाला है, बंद करो ये सब कुछ, ये हम ऑर्डर देने लगते हैं। ऐसा नहीं लगता है किरण आपको?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं मानती हूँ। मेरा बेटा टाइक्वांडो में he was doing very well, both my children, और मात्र यही कारण है कि मैंने इनका स्टॉप कराया एंड I said नहीं, हालांकि मैं मानती हूँ कि sports is a must, they are into swimming also and they are pursuing.
हाँ। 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 hmm hmm हम्म
मैंने कहा नहीं बेटा, दो नहीं चल पाएगा।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं हम इसको डाउनग्रेड करते हैं। एंड what she said कि इससे बहुत अच्छा एक हैप्पीनेस हार्मोन सिक्रीट होता है, एंड I fully agree.
हाँ।
A person gets more energy to study also.
हाँ।
आपका स्टैमिना बिल्ड होता है, आपकी इस एज में, यूथफुल एज में आपकी एनर्जीज राइट डायरेक्शन में डाइवर्ट होती हैं।
जी।
I fully agree, but still as a parent I I I feel L E one आ रहा है, एल ई टू आ रहा है, इसमें ए ए ए वन से कम आना नहीं है।
बिल्कुल जी, और ये टेंशन टीचर्स आपको भी होता होगा। जी, कोई भी एक समस्या महज एक समस्या नहीं होती है, उसके पीछे पूरी पृष्ठभूमि होती है और जब भी एक समस्या को दूर करने की कोशिश की जाती है, उन तमाम समस्याओं को दूर करने की कोशिश करनी पड़ेगी। छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब हाजिर होंगे तो जल्दी से, और उसके बाद हम केवल बच्चों से जानेंगे कि वो इन समस्याओं से कैसे निपटना चाहते हैं। बच्चे बहुत देर से इन तमाम बहस को देख रहे हैं, इस कार्यक्रम को देख रहे हैं और जा, जाहिर सी बात है कि उनका धैर्य बहुत कम होता है। इसलिए अब हम उस दौर में पहुंचे हैं जहां पर केवल उनकी बातें हम रखेंगे और उन्हीं से ये पूछेंगे कि किस तरह से इस समस्या से निपटा जाए। और एक बड़ा अहम सवाल मैं बच्चों से करना चाहती हूँ, जिसका जवाब एक एक करके ये बच्चे देंगे कि किस तरह से वो अपने मम्मी पापा, माता पिता और टीचर दोनों को खुश रख सकते हैं। जो उन्होंने मांग रखी है उस मांग को पूरा करने के लिए किस तरह का चेंज वो चाहते हैं। हमारे साथ हमारे तमाम सहयोगी खड़ी हैं, किस तरह का चेंज चाहिए आप लोगों को?
जी, मेरा नाम पंकज नेगी है और मैं चाहता हूँ कि दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों के लिए पढ़ाई की पढ़ाई का प्रेशर थोड़ा कम हो जाए।
मेरे हिसाब से कि प्रॉपर इंटरेक्शन होना चाहिए टीचर से और बच्चों को, तभी बच्चों को समझ में आएगा ज़्यादा।
हम्म
मुझे ये लगता है कि बच्चों को जिस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट वगैरह हो उस चीज़ में भेजने से so the parents would be also satisfied with the result and even the
जी बिल्कुल।
Teachers को पढ़ाना अपनी जॉब समझ के नहीं, एज अ पैशन पढ़ाना चाहिए, जिससे हम भी समझे क्या पढ़ा रहे हैं वो।
हम्म।
पेरेंट्स के लिए पुट अप करना चाहती हूँ कि अगर वो एजुकेशन के लिए स्कूल में लड़ सकते हैं कि एजुकेशन सिस्टम इम्प्रूव होना चाहिए, तो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के लिए क्यों नहीं?
हम्म। हम्म।
मुझे भी लगता है कि टीचिंग एक पैशन होना चाहिए।
जी बिल्कुल। दो मसले बेहद अहम हैं। अब फाइनल राउंड में हम पक्ष-विपक्ष के, जो एक बच्ची ने सवाल उठाया कि अगर पेरेंट्स स्कूल में एजुकेशन के लिए जाकर लड़ सकते हैं, ग्रेड के लिए लड़ सकते हैं, तो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के लिए क्यों नहीं लड़ते हैं? पेरेंट्स, क्या कभी भी आप लोगों ने इस बात की लड़ाई की है कि हमारे बच्चों को एक्स्ट्रा करिकुलर में डालो, मैं चाहता हूँ या मैं चाहती हूँ कि मेरा बच्चा ऐसा करे?
थोड़ा बहुत तो किया है, वो इसलिए भी क्योंकि you know one of my child is a bit introvert, तो मुझे लगता है कि उसको टीचर्स का भी एक फेवरेटिज्म कभी-कभी चलता है कि you know उनको भी दे वांट कि उन you know जो अच्छे आउटस्पोकन बच्चे हैं उन्हीं को वो आगे रखें हमेशा।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस करके मैंने हमेशा जाके बोला है कि आप दूसरे बच्चों को भी चांस दो, आगे लाइए।
आगे लाइए। लेकिन क्यों नहीं हम अपने बच्चों को चाहते कि वो खेल में भी आगे बढ़े या वो गाने में आगे बढ़े, क्यों नहीं चाहते? किस तरह का प्रेशर आपके दिमाग में कि आप नहीं चाहते कि नहीं नहीं पढ़ाई कर लो बस?
मेरी डॉटर आरकेपी में है, डीपीएस, ये स्पोर्ट्स में इसका फुटबॉल है, हफ्ते में तीन दिन खेलती है क्योंकि इसको शौक है।
हम्म।
तो मैंने इसको मना नहीं किया कि तुम मत खेलो, बट ये जब ये फुटबॉल क्लास के लिए जाती है, पीछे से क्लास में पढ़ाई होती है, तो मुझे इस बात की प्रॉब्लम होती है कि हफ्ते के तीन बैलेंस नहीं बन पाता है।
हम्म। हम्म। बैलेंस नहीं बन पाता वो पढ़ाई और खेल का।
जी, स्टूडेंट्स मतलब फ्रेंड्स देती नहीं है भाई कॉपी, एग्जाम टाइम में एवरी मंडे टेस्ट होता तो कोई कॉपी देना नहीं चाहता, इस वजह से कॉपी इनकम्प्लीट होती है अदरवाइज, तो दोनों प्रेशर एक साथ हो जाते हैं।
जी जी बिल्कुल। हर जगह एक मुख्य बात आ रही है बैलेंस की। अगर बैलेंस नहीं होगा तो वाकई इस प्रेशर से कैसे टैकल करे कोई एक पेरेंट्स भी, एज ए पेरेंट्स या बच्चा कैसे करे?
एक्चुअली मुझे जहाँ तक लगता है जब एक टीचर या पेरेंट्स हो जाते हैं तो वो जब क्लास में जाते हैं उस बच्चे का, मैंने जैसे पहले बोला, आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है।
हम्म।
हमारे में है मल्टीपल इंटेलिजेंस और हर बच्चे में वो होता है, ना कि हर बच्चे में सारे चीज़ वो नहीं होता, टैलेंट नहीं हो पाता।
हम्म। एक साथ आज। हम्म। हम्म।
तो हम उस चीज़ को बढ़ावा देना पड़ेगा उस चीज़ को।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। और मीनू, आपने देखा कि सभी कह रहे हैं कि खेल मैं भेजती हूँ या मैं भेजता हूँ, पर इस बीच में पढ़ाई हो जाती है, तो आपके क्लास में तो बच्चे आएंगे ही नहीं।
नहीं, मुझे लगता है कि हमें खेल को सिर्फ स्कूल तक सीमित नहीं रखना चाहिए, ये आ, हमारे लाइफस्टाइल में होना चाहिए, शुड कम इन लाइफस्टाइल।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि क्या होता है कि खेल ही एक ऐसा साधन है जिसके थ्रू हम जो जेनेटिक प्रॉब्लम होता है ना उसको भी ओवरकम कर लेते हैं।
अच्छा।
प्लस जो आजकल का हम लोग हमारा लाइफस्टाइल है, जहाँ बच्चे हमारे पिज़्ज़ा खाते हैं, बर्गर खाते हैं, इंतहा जैसे गेम वेम खेलते रहते हैं, फिजिकल एक्टिविटीज़ कम हो जाती है।
हम्म। इन तमाम चीज़ों से, हाँ, हम्म।
तो ये हमें घर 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 में प्लस स्कूल में एज दोनों जगह बैलेंस करके अपना रहना बहुत इंपॉर्टेंट है ये, it's very important.
दोनों जगह बैलेंस करते हैं। एक बेहद अहम सवाल है, यदि मैं बिजी हूँ और बच्चे को कहीं और बिजी करना है तो मैं आईपैड दे दिया या किसी तरह के हाईटेक चीज़ें दे दी सो दैट मुझे मैं फ्री रहूँ। ऐसे में कैसे हम उम्मीद करें आपको? तब अगर ऐसे में टीचर्स आपके पास यदि आते हैं लोग और गार्डियन आके लड़ते हैं कि हमारे बच्चे को एकेडमिक्स में अच्छे नंबर क्यों नहीं आते, क्या जवाब होता है आपका?
नहीं, मैंने पहले भी इसीलिए कहा था कि पेरेंट्स कोई कोई चीज़ें अपने सहूलियत के लिए बच्चों को उधर माइंड डाइवर्ट करके अपनी सहूलियत देख लेते हैं।
हम्म।
उनके पास वक्त कम है बच्चों के साथ इंटरेक्शन करने का। और जहाँ पे अक्सर मैंने देखा है मेरे इतने साल के एक्सपीरियंस में कि जहाँ पेरेंट्स और बच्चे में इंटरेक्शन कम होता है, जहाँ बच्चे ज़्यादातर क्रेच में हैं या मदर वर्किंग है, वहाँ पे ही कहीं ना कहीं हमें बच्चे के साथ ज़्यादा प्रॉब्लम आती है।
हम्म। हाँ।
कॉम्प्रोमाइज़ जहाँ भी पेरेंट्स अपनी सुटेबिलिटी के लिए बच्चों के साथ करते हैं, वहीं पे बच्चा कहीं ना कहीं लैक होता है।
हम्म।
इंस्टेड ऑफ कि आप उन्हें आईपैड दें, आप उनको बोलो बेटा आप ये लेसन रीड करो, अभी हम इसमें से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे।
हम्म, और यही बात बार बार बच्चे भी कह रहे हैं कि उन्हें पेरेंट्स भी ऐसे चाहिए जो उनकी बातों को समझें और टीचर भी ऐसे चाहिए जो उनकी बातों को समझें। गुप्ता जी, यहाँ पर अब एक सवाल आता है कि किस तरह से ये किया जाए, दोनों के बीच में कैसे कॉम्बिनेशन बिठाया जाए?
जहाँ जब हम छोटे थे तो घर भी छोटे होते थे और माँ बाप आपस में अगर बात करते, जाओ बेटा खेलो तुम।
हम्म।
एक सवाल ये, दूसरा ये इन बच्चों ने उठाया था कि एक एग्ज़ाम और उसके बाद के प्रेशर, खेलना महत्वपूर्ण है, लेकिन उस वक्त इनको ये प्रोजेक्ट करके लाओ, ये काम पूरा करो, ये करो, और उधर इनके एग्ज़ाम है, तो ये बच्चे उसमें फंस जाते हैं, बोर्ड के एग्ज़ाम है।
हाँ। हम्म। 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 हाँ।
अब ये जो हमने छोटे बच्चों की बहुत सारी बातें की हैं, अच्छा स्कूल हो, अच्छे टीचर हो और उनको समझें, माँ बाप भी समझे और टीचर भी समझे।
हाँ। हाँ।
लेकिन अब इनकी जो दिक्कत है, ये अब आ गए एडोलेसेंस एज में और कंपटीशन में जा रहे हैं।
हम्म।
They are now entering in the society.
उसमें बैलेंस करना।
इनकी प्रॉब्लम अब दूसरी आ रही है, फिजिकल भी, मेंटल भी, और इनके ऊपर जो प्रेशर है।
जी। मेंटल, हाँ। प्रोफेशनल भी कहा जा सकता है, प्रोफेशनल प्रॉब्लम भी है।
तो ये एक ऐसी एज है इन बच्चों की, उस वक्त इनको ज़्यादा ज़रूरत होती है समय की, माँ बाप की और टीचरों की।
हाँ। बिल्कुल, और लेकिन सबसे ज़्यादा जो बच्चे पढ़ते हैं वो सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं और ऐसे में सरकारी स्कूलों के टीचर्स भी हमारे साथ हैं। हमने बात की किस तरह के प्रेशर में बच्चे हैं, किस तरह की सुविधाएं उनको चाहिए, हमने गार्डियंस की बात की। आप लोगों को क्या दिक्कत होती है इन तमाम चीज़ों को यदि आप देना चाहें भी, तो क्या आपको वाकई लगता है कि आप इस पोजीशन में हैं कि दे सकती हैं?
बिल्कुल बिल्कुल हमें दिक्कत होती है क्योंकि हम लोगों के पर टीचिंग के अलावा इतना एक्स्ट्रा वर्क हमारी गवर्नमेंट डाल देती है कि उससे हम अपना प्रॉपर टाइम जो है बच्चों को उतना नहीं दे पाते हैं। जैसे बाल गणना, जन जनगणना है, उनके कार्ड बनाने हैं, इलेक्शन के हैं, इलेक्शन की ड्यूटीज़ हैं, ऐसी एक्स्ट्रा वर्क में हमें बहुत ज़्यादा लगा दिया जाता है जिससे कि हम पूरा नहीं दे पाते। जितना हम अपना हंड्रेड परसेंट दे पाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा नाइन्टी एट हो ही जाता है, हमारा मतलब पूरा देने के बावजूद भी।
हम्म। हम्म। ये एक बेहद अहम मसला है। पक्ष विपक्ष बिग डिबेट में आज हमने बात की बच्चों की, हमने बात की अभिभावकों की, हमने बात की शिक्षकों की, और इन तीनों को ही एक साथ मिलकर कैसे अपने देश के भविष्य को सुधारना है, संवारना है, इस बात पर एक बड़ी बहस हमने करने की कोशिश की है। और आज के इस कार्यक्रम के लिए बस इतना ही। आप जुड़े रहें APN से, और मैं आपको ये वादा करती हूँ कि जब भी अगला पक्ष विपक्ष आपके सामने होगा उसमें भी एक नई बहस होगी, एक नया मुद्दा होगा, लेकिन उस मुद्दे के साथ-साथ समाधान भी होगा। तो देखते रहिए APN, क्योंकि आपका चैनल है, आपकी खबरें हम लेकर आते हैं। जुड़े रहिए APN से। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।